दोस्तों, एक बात को लेकर आपने हर बिजनेसमैन को परेशान होते हुए देखा होगा, और वो बात क्या है? वो बात है कि मेरे ग्राहक का बजट है कम और इच्छाएँ ज़्यादा। ऐसे में मैं क्या करूँ ताकि मैं अपने बेहतर प्रोडक्ट को उसके बजट तक ला सकूँ या उसके बजट में उसको एक बेहतर प्रोडक्ट दे सकूँ। मैं क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं करना चाहता, मैं साथ-साथ अपने ग्राहक को लूज भी नहीं करना चाहता। तो ऐसे में मैं क्या करूँ? तो आज हम इसी विषय पर बात कर रहे हैं, how to deal with low budget client. ऐसे ग्राहक के साथ कैसे डील करें जिसका बजट कम हो, क्योंकि ज़्यादातर ये देखा गया है कि हर ग्राहक चाहता बहुत बेहतर चीज़ है पर पैसा खर्च करने के लिए तैयार नहीं है।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
तो यहाँ पर यह समझना बहुत ज़रूरी है कि तीन तरह के client होते हैं, एक ब्रांड कॉन्शियस, एक क्वालिटी कॉन्शियस और एक प्राइस कॉन्शियस। बहुत सारे ग्राहक इस तरह के हैं जिनको केवल एक पर्टिकुलर ब्रांड चाहिए, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि प्राइस क्या है। तो वो ब्रांडेड शोरूम पर जाते हैं, ब्रांडेड प्रोडक्ट्स को देखते हैं, उसके टैग को पढ़ते हैं और पेमेंट करते हैं और प्रोडक्ट को पिक कर लेते हैं। दूसरा जो ग्राहक है वो है क्वालिटी कॉन्शियस। उसको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि ब्रांड कौन सा है, वो तो एक बेहतर क्वालिटी को सर्च करता है। जैसे बहुत सारी जगह पर ये देखा गया है कि एक ब्रांड कॉन्शियस पर्सन है, वो शोरूम पर गया एडिडास, प्यूमा, नाइकी, तो उसने देखा नहीं मैं तो एडिडास पहनता हूँ, तो एडिडास का शूज़ उसने ले लिया। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि एडिडास से बेहतर जो प्रोडक्ट है वो प्यूमा या नाइकी का है, तो वो क्या करता है, वो ब्रांड कॉन्शियस client है। जबकि वहीं दूसरी ओर जो दूसरा ग्राहक है ना, वो बड़ा तेज है। वो क्या करता है, एडिडास भी देखेगा, प्यूमा भी देखेगा, नाइकी भी देखेगा, कौन सा मॉडल लगभग दोनों तीनों में सेम है और उन तीनों में से किसकी क्वालिटी सबसे बेस्ट है। उसको प्राइस से फर्क नहीं पड़ता है ना, ना ही वो ब्रांड को देखता है। लेकिन जो तीसरा ग्राहक है ना, जो मेजोरिटी ऑफ the client है, वो कौन सी है कि वो देखता है कि किसका प्राइस सबसे कम है, और ऐसे client से डील करना ही दुनिया का सबसे मुश्किल काम है एक बिजनेस ओनर के लिए। तो हमें करना क्या है, जब भी आपके पास ऐसा ग्राहक आए ना जिसका बजट बहुत कम हो और वो चाहता बहुत बेहतर प्रोडक्ट हो, तो उसके साथ डील करते समय आपको इन बातों को जरूर ध्यान रखना। Number one, clearly define scope of work. आप Scope of Work को क्लियरली डिफाइन कर दें। कई बार क्या होता है कि उसकी एक्सपेक्टेशन तो है बड़े ब्रांड को लेकर एक हाई क्वालिटी प्रोडक्ट को लेने की, लेकिन उसके हिसाब से उसका बजट नहीं है। तो आपको डिफाइन करना पड़ेगा कि जो प्रोडक्ट या जो सर्विस आप देने वाले हैं उसमें क्या चीज़, कितनी क्वांटिटी, किस क्वालिटी की मिलने वाली है। और कहीं ऐसा ना हो कि आपकी डील ग्राहक से हो भी जाए लेकिन बाद में रिलेशन खराब हो जाए या आपकी डील बीच में खराब हो जाए। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आप क्लियरली डिफाइन करें कि आप क्या काम करने जा रहे हैं उसके लिए। उसके बाद सेट रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन। कई बार ग्राहक कम पैसा खर्च करके ना अपनी एक्सपेक्टेशन को बहुत हाई रखता है। खासकर आपने देखा होगा लेडीज जब किसी शोरूम पर जाती है ना और डिजाइनर ड्रेस को देखती हैं, तो उस डिजाइनर ड्रेस को देखने के बाद वो चाहती हैं कि डिजाइनर ड्रेस दो बातों में पूरी हो जाए। नंबर वन, एक तो उनके फिगर के हिसाब से उनके ऊपर सेट हो जाए, दूसरा उसका प्राइस कम हो जाए, चाहे उसकी कॉपी लेनी पड़ जाए। अब यहाँ दोनों ही बातें अलग हैं। एक बहुत हाई एंड डिजाइन को कॉपी करना मुश्किल भी हो सकता है, लेकिन कई बार एक्यूरेट कॉपी नहीं भी बनती है, तो एक्सपेक्टेशन अलग हो गई। दूसरा, जिस डमी के ऊपर वो कपड़े पहने हुए हैं ना, उसका स्ट्रक्चर जो है वो वेल मेंटेन्ड है और वो खुद की शेप बॉडी देखती नहीं है, जिसकी वजह से कहीं ना कई बार क्या होता है, रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन जो है उनकी बदल जाती है। तो यहाँ बहुत ज़रूरी है कि किसी भी client के साथ डील करें तो उनको रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन जो उनकी है उससे उनको दृश्यांत कराएं, उनको समझाएं कि ये कैसा होने वाला है। फाइन। उसके बाद ऑफर Alternative Solution. आपने एक कस्टमर को कोई एक प्रोडक्ट ऑफर किया, उस प्रोडक्ट का प्राइस फॉर एग्जांपल एक लाख रुपए है और client का बजट है सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड। तो अब आप क्या कर सकते हैं, ऐसा तो नहीं कि आपके पास फोर्टी परसेंट मार्जिन है, आप इतना डिस्काउंट कर देंगे और प्रोडक्ट में डील कर लेंगे। तो आप क्या कर सकते हैं कि ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट कस्टमर को ऑफर कर सकते हैं कि ये लाख का प्रोडक्ट है, मेरे पास सिक्सटी फाइव थाउजेंड का एक और प्रोडक्ट है। अगर आपको लो बजट में चाहिए, आपका बजट है सिक्सटी थाउजेंड, मेरे पास पचास हज़ार का भी प्रोडक्ट है, मेरे पास बहुत सारे अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस हैं। मैं इस बात को एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। मान लीजिए किसी कस्टमर को हमने मॉड्यूलर किचन स्टेनलेस स्टील में पांच लाख रुपए का ऑफर किया, वो कहता सर मेरा बजट ही साढ़े तीन लाख रुपए है। तो हम बताते हैं कि हम stainless steel cabinet plus wooden shutter का ऑप्शन आप ले सकते हैं, तो आपका जो है वो चार लाख के बजट में आ जाएगा। अगर आपका बजट और कम है तो मैं आपको H D H M R एक मटेरियल होता है, H D H M R में ऑफर करता हूँ, ये किचन ढाई लाख रुपए का आ जाएगा। मतलब मेरे पास अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस हैं, आपके प्रोडक्ट की ज़रूरत के हिसाब से, आपके बजट के हिसाब से कौन सा प्रोडक्ट बेस्ट हो सकता है वो मैं आपको ऑफर कर सकता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है स्ट्रीमलाइन योर प्रोसेस। कई बार क्या होता है कस्टमर को बहुत सारी चीज़ें, जहां पर मेक टू ऑर्डर का कॉन्सेप्ट होता है ना, वहां आपको सारा प्रोसेस स्ट्रीमलाइन करना जरूरी है कि सबसे पहले आप ऑर्डर प्लेस करेंगे, ऑर्डर प्लेस करने के बाद आपकी साइट विजिट होगी, उसके बाद डिजाइनिंग होगी, उसके बाद प्रोडक्शन प्रोसेस होगा, उसके बाद फिर इंस्टॉलेशन होगी। काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स में आपको स्ट्रीमलाइन करना पड़ता है पूरा प्रोसेस कि मेरे इस पूरे काम का प्रोसेस क्या है, ये फाइनल प्रोडक्ट आपके यहाँ तक कैसे पहुंचेगा और कैसे इंस्टॉल होगा। ज़्यादातर मेक टू ऑर्डर में ये काम होता है। फाइन। उसके अलावा कम्युनिकेट क्लियरली एंड ऑफन, अपने कस्टमर के साथ ना कम्युनिकेशन बिल्कुल क्लियर रखें। बिल्कुल क्लियर का मतलब उसको एग्जैक्टली डिफाइन करें कि ये काम कितनी समय अवधि में होगा, उसके लिए क्या प्रोडक्ट होगा, क्या क्वालिटी होगी, क्या सर्विसेज होगी, कैसे कैसे पेमेंट आपको देनी होगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है किसी भी कस्टमर के साथ डील करते समय क्लियरली डिफाइन करने का। अदरवाइज आपकी डील बीच में खराब होने की संभावना हो सकती है, जहां पर डील का प्रोसेस बहुत लंबा होता है। Next, build a long term relationship with your customer. अपने ग्राहक से ना लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप डेवलप करें। कई बार ऐसा भी होगा कि आपके प्रोडक्ट के प्राइस के अकॉर्डिंग, मान लीजिए पाँच लाख का आपका प्रोडक्ट का प्राइस है और आपके कंज्यूमर का बजट तीन लाख रुपए है, जो ऑल्टरनेटिव भी आपने दिया है वो चार लाख है, उसके बावजूद भी उसके बजट में वो चीज़ नहीं आ रही है, तो इस केस में अपने कस्टमर से कभी भी अपना रिलेशन खराब ना करें कि जाओ जी आपका तो बजट ही नहीं है, जाओ जी आपके तो लेने की औकात ही नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना, आप देखते हैं कि ग्राहक जब बहुत सारे प्रोडक्ट्स को देख लेता है उसके बाद भी पसंद नहीं करता, तो जो सेलर है उसको गुस्सा आ जाता है। तो आपको ये नहीं करना है, आपको क्या करना है, अपने लॉन्ग टर्म रिलेशन को बिल्ड करना है। कोई बात नहीं सर, भविष्य में हम आपको सर्विसेज देने के लिए तैयार हैं, प्रोडक्ट देने के लिए तैयार हैं, जब आपका बजट हो तो उस बजट के अकॉर्डिंग हम आपकी मदद ज़रूर करेंगे। हमेशा अपनी डील को क्लोज करते समय या अपनी मीटिंग को वाइंड अप करते समय लॉन्ग टर्म रिलेशन को ध्यान रखते हुए ज़रूर कस्टमर के साथ डील करें, क्योंकि भविष्य में हो सकता है उसका बजट हाई हो और वो आसानी से आपके साथ डील कर सके। इसीलिए बहुत ज़रूरी है ये सभी स्टेप्स को फॉलो करना। अगर आप एक ऐसे कस्टमर के साथ डील कर रहे हैं जो प्राइस कॉन्शियस है, या ऐसे कस्टमर के साथ डील कर रहे हैं जिसके पास उस प्रोडक्ट या उस सर्विस से संबंधित माइंडसेट तो है पर बजट नहीं है, लेना तो चाहता है पर उतना पैसा नहीं है, तो ये वो तरीके हैं जिससे आप उस कस्टमर को कन्विंस कर सकते हैं या लॉन्ग टर्म में उसके साथ डील होने की पॉसिबिलिटी को बनाए रख सकते हैं। इसके अलावा बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।